हाँ जी, मना ली शिवरात्रि? मैंने भी। भोले बाबा से कौन प्रेम नहीं करता? इंसान, देवता, असुर, भगवान। इसीलिए तो वो देवों के देव हैं, mahadev हैं। अब भोले बाबा का दिन है तो मंदिर तो जाना था ही, तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ी सी मेहनत की जाए बाबा से मिलने के लिए। इसलिए मैं चल दिया कोटद्वार से लगभग 20 किलोमीटर दूर एक मंदिर की तरफ। यह मंदिर एक सिद्धपीठ है और यह saneh के पास जंगल में है। सड़क से 1 किलोमीटर का पैदल रास्ता है। ज़्यादातर चढ़ाई ही है और इस रास्ते पर धूप भी तेज लगती है। न रास्ते में पानी है और न मंदिर में ही पानी है, इसलिए पानी साथ में लेकर जरूर चलिए। रास्ते में धूल भी बहुत है, इसलिए हो सके तो मास्क भी पहनकर चलें। रास्ता पूरा जंगल का है। शिवरात्रि का समय है इसलिए भीड़ है इस रास्ते पर, वरना सुनसान रहता है। अकेले आने में जानवरों का खतरा भी हो सकता है। हाथी, गुलदार वगैरह यहाँ आपको घूमते मिल सकते हैं।
कौन सा चैनल है भाई जी? यार भाई का चैनल सब्सक्राइब करना जरूर, लाइक करें, फॉलो करें और कमेंट करें।
आज तो पूरा समा शिवमय हुआ रहता है। इस मंदिर में भी ऐसा ही है। भक्तों की भीड़ लगी हुई है। आसपास के गांव और कोटद्वार से तो लोग आते ही हैं। उत्तर प्रदेश के बिजनौर आदि तरफ से भी लोग यहाँ पहुँचे रहते हैं। मंदिर में कीर्तन भजन होते भी आपको मिल ही जाएगा। यहाँ पर एक सिद्ध बाबा का मंदिर है और एक भोले बाबा का। कुछ लोग तो इसे सिद्ध बलि का पुराना स्थान भी कहते हैं। मंदिर ऊंचाई पर है तो यहाँ से कोटद्वार और खो नदी का बहुत ही प्यारा दृश्य देखने को मिल जाता है।
क्या जो दिल्ली भारत।
शिवरात्रि मनाने की भी अलग अलग कहानियां हैं। कुछ लोग मानते हैं कि इस दिन शिव पार्वती का विवाह हुआ था और कुछ लोग इसे शिव जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं। अन्य भक्त मानते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो सबसे पहले हलाहल या कालकूट विष निकला था, तो भगवान शिव ने संसार की रक्षा के लिए वह विष स्वयं पी लिया था। विष उन्होंने अपने कंठ यानी गले में ही रोक लिया था, जिससे उनका कंठ नीला पड़ गया और इसीलिए नीलकंठ कहलाए। भगवान शिव के इसी परोपकार के उपलक्ष्य में शिवरात्रि मनाई जाती है। इस दिन प्रसाद के रूप में भांग का दूधिया भी मिलता है। भोले का धाम छोटा हो या बड़ा हो, सुकून पूरा मिलता है।
ये मुझे बहुत पसंद आई है।
इसी के साथ आज का यह वीडियो समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, पसंद आया तो शेयर भी करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।